हेलो बच्चों, मैं Sanjida, हिंदी शिक्षिका एलपीएम पब्लिक स्कूल के ऑनलाइन कक्षा में आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। प्यारे बच्चों, आप सभी कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे और खूब मेहनत से अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। तो चलिए आज की कक्षा आरंभ करते हैं। आज हम सब अपनी पाठ्य पुस्तक परिवेश के कक्षा पाँच के पाठ पाँच प्रकरण है पक्षियों का अस्पताल नामक कहानी का अध्ययन करेंगे। तो चलिए देखते हैं कि इस कहानी में क्या बताया गया है। प्रस्तुत कहानी में यह बताया गया है कि हमें जीवों से प्रेम करना चाहिए। हमारे अंदर संवेदना, करुणा, निस्वार्थ सेवा भाव होना चाहिए। हमें सभी पशु पक्षियों की सहायता करनी चाहिए। ठीक है बच्चों, इसी के बारे में बताया गया है कि जिस प्रकार से व्यक्तियों का अस्पताल होता है, उसी प्रकार से पशु पक्षियों का भी अस्पताल होता है। और अगर कोई घायल पशु पक्षी दिखाई पड़े तो उसे हमें अस्पताल ले जाना चाहिए और उनका इलाज करवाना चाहिए। तो चलिए इस कहानी को अब हम लोग शुरू करते हैं और समझते हैं कि इसमें पक्षियों के अस्पताल के बारे में क्या बताया गया है। देखिए, एक दिन रविवार था, पापा समाचार पत्र पढ़ रहे थे और माँ चाय पी रही थी और अंशिका और अमन छत पर पतंग उड़ा रहे थे। अचानक उनकी पतंग की डोर से एक कबूतर फंसकर गिर पड़ा। माँ ने उसे फौरन उठाया और रुई के फाहों में रखा, उस पर पानी का छींटा मारा, तब कबूतर को आराम मिल गया। पापा ने उसे पक्षियों के अस्पताल ले जाने की बात कही। इस कहानी में क्या होता है कि रविवार का दिन रहता है और जो पापा होते हैं वो समाचार पत्र पढ़ रहे होते हैं, माँ चाय पी रही होती हैं, तभी अंशिका और अमन छत पर अपने पतंग उड़ा रहे होते हैं और उनकी पतंग की डोर से एक कबूतर फंसकर नीचे गिर पड़ता है। तो माँ उसे तुरंत उठाती हैं और रुई के फाहों में रखती हैं और पानी के छींटे मारती हैं। फिर पापा जो होते हैं वो पक्षियों के अस्पताल ले जाने की बात कहते हैं। तो बच्चे पापा से पूछते हैं कि पापा, क्या पक्षियों का भी अस्पताल होता है? तो इस पर पापा बताते हैं कि हाँ, पक्षियों का भी अस्पताल होता है, वहाँ पर उनका मुफ्त में इलाज किया जाता है और देखभाल किया जाता है और जब वह पूरी तरह से स्वस्थ हो जाते हैं तब उन्हें आकाश में उड़ने के लिए छोड़ दिया जाता है। तो पापा बताते हैं कि ये जो पक्षियों का अस्पताल है, इसका प्रारंभ सन 1926 में हुआ था और उस समय यहाँ पर केवल जब पापा पक्षियों के अस्पताल लेकर जाते हैं कबूतर को तो बच्चे भी उनके साथ जाते हैं और वो अस्पताल के बारे में पूछते हैं। तब पापा उन्हें बताते हैं कि इस अस्पताल का प्रारंभ सन 1926 में हुआ था और पहले यहाँ पर केवल मरहम पट्टी ही की जाती थी पक्षियों की, लेकिन अब समय बदल चुका है और सन उन्नीस सौ छप्पन से सत्तावन तक यह पूरा अस्पताल ही बन गया। अब तो यहाँ पक्षियों के लिए आईसीयू आईसीयू क्या होता है? व्यक्तिगत केयर यूनिट, आईसीयू और विशेष वार्ड भी हैं। इसके साथ ही साथ प्रयोगशालाएँ भी हैं और यहाँ पर पक्षियों के लिए आईसीयू भी है और प्रयोगशालाएँ भी हैं, विशेष वार्ड भी हैं और ये अस्पताल जो है वो तीन मंजिला है। पापा बताते हैं तो बच्चे बहुत खुश होते हैं और बच्चे पूछते हैं पापा से कि पापा सभी पक्षी तो एक समान होते हैं तो यहाँ अस्पताल में हम उन्हें पहचानेंगे कैसे? तो पापा बताते हैं कि पक्षियों को पहचानने के लिए अलग अलग पिंजरे होते हैं जिन पर नंबर लिखा होता है और उसी नंबर के हिसाब से हम पहचानते हैं पक्षियों को। तो बच्चे बहुत ही खुश होते हैं और फिर पापा बताते हैं कि पक्षियों का ये अस्पताल जो है तीन मंजिला है। पहले मंजिल पर केवल उन पक्षियों को रखा जाता था जो अधिक घायल होते थे और जब वह खतरे से बाहर हो जाते तब उन्हें दूसरी मंजिल पर रखा जाता था, जहाँ पर फव्वारे भी होते थे ताकि उनको गर्मी न लगे और वह आराम से वहाँ पर रह सकें। और जब पक्षी पूरी तरह से ठीक हो जाते तब उन्हें तीसरी मंजिल पर ले जाकर आकाश में छोड़ दिया जाता ताकि वह स्वतंत्र रूप से आकाश में उड़ सकें। इस प्रकार कबूतर का उपचार भी हो जाता है, वह स्वस्थ होकर आकाश में उड़ जाता है और बच्चे पापा के साथ अपने घर चले आते हैं। तो इस प्रकार इस कहानी का यही उद्देश्य है कि हमें सभी पशु पक्षियों से प्रेम करना चाहिए। जैसे मनुष्यों को दवा की आवश्यकता पड़ती है, वैसे पशु पक्षियों को भी देखभाल की आवश्यकता पड़ती है।
तो इस कहानी से हमें यही शिक्षा मिलती है कि हमारे अंदर स्नेह, प्रेम और जीवों से प्रेम करना, करुणा, निस्वार्थ भाव से सेवा करना, ये सभी कुछ होने चाहिए और हमें एक दूसरे की मदद करते रहना चाहिए और कभी झूठ नहीं बोलना चाहिए, हमेशा सही का साथ देना चाहिए, अच्छी संगति में रहना चाहिए। ठीक है बच्चों? तो चलिए अब पाठ में आए हुए कुछ कठिन शब्दार्थ को भी हम लोग देखते हैं। जैसे इसमें आया है घाव। घाव का अर्थ होता है जख्म। जैसे कबूतर को जब चोट लगी थी, घाव हो गया था, जख्म बन गया था, तो जो बच्चे थे उनकी मम्मी ने उसे उठाकर रुई के फाहों में रखा और उस पर पानी छिड़का और मरहम पट्टी की। फाहों क्या होता है? मरहम लगी पट्टी होती है रुई के फाहों में। और हैरानी का अर्थ होता है विस्मय, आश्चर्य से, मतलब बड़ी ही हैरानी से उन्होंने कबूतर को देखा। जांच का अर्थ होता है छानबीन, निरीक्षण, मतलब छानबीन करना, निरीक्षण करना, जांच करना। लेखा जोखा का अर्थ होता है हिसाब किताब रखना। जैसा कि पक्षियों के अस्पताल में लेखा जोखा होता था, हिसाब किताब होता था कि कितने पक्षी किस पिंजरे में हैं, उनका नंबर क्या है, यही सब हिसाब किताब होता था और वहाँ पर पक्षियों का फ्री में उपचार होता था। उत्सुकता का अर्थ होता है बेचैनी, अधीरता। जैसा कि बच्चों के मन में उत्सुकता थी पक्षियों के अस्पताल के बारे में जानने की, तो पापा बच्चों को अस्पताल के बारे में बताते हैं। प्रयोगशाला का अर्थ होता है जहाँ प्रयोग होते हैं और उपचार का अर्थ होता है इलाज, मतलब पक्षियों का जो इलाज हुआ। उल्लास का अर्थ होता है खुशी, हर्ष, मतलब प्रसन्न होना। उदारता का अर्थ होता है दयालुता, दानशीलता और प्रोत्साहन का अर्थ होता है उत्साह बढ़ाना। तो पापा बच्चों का प्रोत्साहन बढ़ाते थे, उनका उत्साह बढ़ाते थे कि कभी अगर कोई पशु या पक्षी घायल हो गया है तो उसे ऐसे ही नहीं छोड़ना चाहिए, उनका भी अस्पताल होता है, हमें पशु पक्षियों के अस्पताल ले जाना चाहिए और वहाँ पर उनका उपचार करवाना चाहिए, इलाज करवाना चाहिए। क्योंकि पक्षियों के अस्पताल में भी अब विशेष तौर पर अस्पताल की पूरी व्यवस्था अच्छी है। वहाँ पर आईसीयू भी है, विशेष वार्ड भी हैं और प्रयोगशालाएँ भी हैं जहाँ पर प्रयोग किए जाते हैं। तो इस तरह से पक्षियों का अस्पताल, इसके बारे में पापा ने बच्चों को बताया और कहानी होती है ख़त्म और पापा बच्चों को लेकर घर आते हैं और सभी हँसी खुशी से मिलकर रहने लगते हैं और पक्षी भी स्वस्थ हो जाता है, जो कबूतर रहता है उसका इलाज हो जाता है, वह स्वस्थ होकर आसमान में स्वतंत्र रूप से उड़ने लगता है। बस यही ये कहानी थी और हमें हमेशा जीवों से प्रेम करना चाहिए। हमारे अंदर संवेदना, सहयोग, करुणा, निस्वार्थ सेवा भाव होना चाहिए और पशु पक्षियों की हर तरह से सहायता करनी चाहिए। तो आप सभी बच्चे अपने अपने छत पर गर्मी का दिन है, एक कटोरी में पानी ज़रूर रखें ताकि प्यास के कारण जो भी पक्षी आते हैं वो पानी पी सकें और स्वतंत्र रूप से आकाश में उड़ें और प्रसन्न हों। ठीक है बच्चों, तो चलिए आज की कक्षा अब यहीं पर समाप्त करते हैं। पीडीएफ में इसका प्रश्नोत्तर भेज दिया जाएगा, आप सब लोग उसे अपनी फेयर कॉपी में अच्छे से लिख लीजिएगा और सभी बच्चे जल्द से जल्द बुक और कॉपी ले लें ताकि जो भी वीडियो और नोट्स जा रहा है वो आपके समझ में आए और अच्छे से पढ़ाई करें। ठीक है, तो चलिए पढ़ते लिखते रहिए, खुश रहिए। धन्यवाद।